Class 9, Exercise 6.1 का प्रश्य नमबर 3 देखिए In Figure, PQR बराबर PRQ P, Q, R और PRQ ये देखिए दोनों, जो सिंगल सिंगल हैं, ये एक्वल है Then हमें प्रूव करना है कि PQS, ये जो PQS है ये PRT के एक्वल है, ठीक है हमें क्या करना है देखिए, ये ST एक लाइन है अब इस LINE पर जो जो एंगल बनेंगे देखिए, ये भी एंगल 180 का होगा, ये भी 180 का होगा क्योंकि LINE पर बनने वाले एंगल 180 के होते हैं तो देखिए, देखिया रखा है इनोंने, PQR ये मैंने इससे पहले में ये मैंने ये जो प्रूफ करना था ये लिख दिया था इसलिए एक आट दिया है देखिए ये क्या है PQR देखिए उपर PQR किसके बराबर है P R Q के ये आपको दे रखा है जब भी कोई चीज पहले से बराबर है जैसे मालीजे राम और शाम के पास 80 80 रुपे है और अगर मैं दोनों को 50-50 और देता हूँ या दोनों से 30-30 ले लेता हूँ तो दोनों के पास जो रहेगा उसका रेशो तो सेम ही रहेगा तो जब भी कोई चीज बराबर है तो उसको अगर आप माइनस करें तो दोनों साइट से करते हैं तो देखिए मैंने दो दोनों साइट को क्या किया है, सब्ट्रैक्ट बोथ साइट बाइ वन एटी, दोनों तरफ 180 में से माइनस किया, क्यों हो, क्योंकि लिनियर पेर 180 के होते हैं, और जायसी बात है, ये 180 में से माइनस होगा, तो ये आजाएगा मेरे पास, है न, हिंदी मीडियम वाले दोनों तरफ 180 से माइनस, मतलब घटाने पर, अब देखिए, 180 माइनस, यहाँ पर क्या करेंगे, PQR है, PQR, मतलब इदर ये जो PQR था 180 में से, और इदर क्या है PRQ, ये PRQ लिख दीजिए, 180 में से देखिए, ये जो PQR और PRQ हैं, दोनों को 180 में से मैंने माइनस किया, तो जैसे ही PQR 180 में से माइनस हुआ, ये, तो क्या बच गया अब ये, PQS, क्योंकि ये दोनों मिलके ही, तो linear pair बना रहे है, 180 का, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, PQS, और यहाँ पर देखिए, 180 में से जैसे ही PRQ माइनस हो, तो क्या बच गया, PRT, PRT, तो आपने क्या किया, ये देखिए रखा था, 180 में से माइनस किया, क्यों, क्योंकि ये एक लाइन है, और इस लाइन पे, जैसे SRB एक लाइन है, और QT भी एक लाइन है, तो आपने ST लाइन ले लिया, तो ये अपने IP 100 CK हो गए, और ये ही आपको प्रूफ करना था, हैंस प्रूफ, जब भी प्रूफ करें, तो हैंस प्रूफ लिखकें, उसको लास्ट में क्लियर करें, तो इस तरह से, Q3 आपका सॉल्फ हो गया,